So basically इस प्रोगाम में हमें करना किया है हम user से input लेंगे दो coordinates Center के and एक radius लेंगे कि कितना बड़ा circle होने वाला है फिर एक point हम input कराएंगे user से कि हमें कहां पर लाए करता है वह find out करना है कि point जो user ने दिया है वह कहां पर लाए करता है जैसे हम इस example समझ लेते हैं कि जैसे यह हमारे पास एक circle है यह हमने user से x और y लिया center of the circle then हमने radius लिया user से लिया यह भी अब हम एक point input कराएंगे user से कि वह कहां लाए करता है एक point ले लिया जैसे कि यह है point x1 और y1 ले लेते हैं यह ले लिया अब user जब यह point देगा यह यहाँ पर भी लाए कर सकता है अंदर इसके यह यहाँ पर लाए कर सकता है यह इसके बाहर लाए कर सकता है वह हम find out करेंगे program से ठीक है इसका एक formula होगा इसका formula क्या use करेंगे distance formula तो distance formula क्या होता है under root x1 minus x whole square यह वला x और यह x1 y1 होगा जो हम यह input करेंगे square plus y1 minus y whole square यह हो गया distance का formula यहां लिख लेते हैं कि यह किसका formula है distance का ठीक है यह हो गया distance का formula तो यह हो गया x और यह हो जाएगा x1 अगर हम नहीं हाँ पे लिया point ठीक है तो यह हो गया x1 और यह हो गया x यह हो गया y1 यह हो गया y जो हम यह input करा लें इन दोनों के बीच में जो distance निकलेगा अगर यह distance हम इस formula से निकालेंगे अगर यह distance radius के बिल्कुल equal आ गया तो हम क्या समझ जाएंगे कि वो इसी पे ही लाए करता है circle पे ठीक है तो इसे program बना लेते हैं अगर वो जो distance radius से बड़ा होता है तो वो outside the circle है अगर जो distance आया है यह वाला distance अगर वो radius से छोटा होता है तो वो inside लाए करता है इसके लिए एक program लिख लेते हैं जैसे hash include एक header file लगा लेते हैं पहले stdio.h उसके बाद int main उसके बाद क्या करेंगे हम हमें दो coordinates से यह एक तो कौन-कौन से यह वाले x और y जो center के लिए है तो यहां के लिखेंगे int x और y ठीक है और एक distance निकालना है उसके लिए एक variable ले लेते हैं distance ठीक है और हमें कौन से points चाहिए x1 और y1 जो हम user से input कराके बताएंगे कि वह कहां पर लाए करता है तो क्या करेंगे यहां पर लेंगे x1 और यहां लेंगे y1 हमने यह points ले लिए बस हमें यह variables चाहिए थे ठीक है इसके बाद अब क्या करेंगे input ले लेंगे user से printf क्या करेंगे उसे enter करो एक दो slash n दे देते हैं यहां पर लिखेंगे enter the coordinates of पहले किसके लेंगे center के center के भी user देगा न तो center के ले लेंगे फिर क्या करेंगे इसको scanf कर लेंगे कि दो coordinates दे दो हम यहां पर यह भी लिख सकते हैं दुबारा यहां पर कि printf enter the x and y coordinates ठीक है यहां पर slash n दे देगे next line के लिए new line के लिए coordinates percentile d x और y coordinates जो center के हैं then क्या करेंगे अब एक radius लेंगे तो printf enter the radius of the circle कि कितना radius है circle का यह भी तो हम यूजर से लेंगे न कि यह radius कितना है यह वाला यह वाला radius ठीक है तो radius ले लिया इसको scanf कर लिया यह तो हम input और output कर रहे हैं बस इसससे scanf किया और यहां पर क्या ले लिया radius के लिए एक और variable लेना पड़ेगा radius r भी ले सकते हैं और radius पूरा भी लिख सकते हैं तो radius यह radius भी आ गया हमारे पास अब then हमें क्या लेना है अब अब अबंवे point के लिए अब यह वाले input ले ले लिए बस यह वाला input लेना है user से हम लिख देंगे printf क्या input लेना है वो यहां लिख देंगे कि enter the coordinates of points so enter the coordinates of points यह आगया यहां slash n लगा देंगे और इसको scan up कर लेंगे percentile d percentile d और यहां पर कौन कुछ किस किस में जाना है x1 में जाना है और y1 में जाना है यह हमारे सारे points आगे अब हम क्या करेंगे बस एक distance का formula लगा देंगे तो distance का formula हमने यहां देख लिया क्या होता है distance का formula यह है बस यह वाला formula याद होना चाहिए सब यह वाला पूरा problem हो जाएगी solve ठीक है तो distance का formula लगा लेते हैं so distance is equals to क्या है square root है पूरे का तो क्या लिखेंगे आपे sqrt अभी हम sqrt use कर रहे हैं तो इसके लिए हम एक header file से math.h hash include math.h sqrt आ गया अब पूरे का sqrt अब इसके अंदर क्या क्या है x1-x whole square तो यह power में है whole square तो power किसकी power x1-x की power 2 यह आ गया plus क्या है फिर से power करेंगे किसकी power y1-y ठीक है y1-y की power 2 यह आ जाएगा इसको bracket में close कर लेते हैं ठीक है यह आ गया यह हमारा formula लग दिया अब हम क्या करेंगे अब check कर लेंगे बसकी if distance अगर distance greater than radius से तो क्या print करना है printf देखो distance यह पूरी distance जो आई अगर यह point यहां लाए करता है green ले लेता हूं में अगर यह point यहां लाए करता है और जो distance है वो radius से बढ़ी आगी radius यह है और distance हमारी बढ़ी आई यह तो वो outside लाए करता है तो क्या लिख देंगे point lies outside the circle अगर दोनों equal आई if distance is equal to is equal to radius तो क्या करेंगे printf point lie on the circle देखो यह जो distance यह वाली जो green वाली distance है वो यहां तक ही आई है बस और radius भी यही तक है तो क्या होगा यह on the circle है ठीक है अब एक और condition check करेंगे last कि if distance is less than radius तो क्या करेंगे point कहां लाए कर रहा होगा inside the circle point lies inside the circle पस यह चोटा सा program तो यहां लगा देंगे return 0 इसको run करके देख लेते हैं इन्होंने कहा enter the coordinates of a center तो हम दे देंगे outside the circle एक और condition के लिए चेक कर लेते हैं एक और condition के लिए चला के देख लेते हैं 00 ही दिया और radius दी 6 और अब coordinates देंगे कम थोड़े तो जैसे देंगे 3 और 4 तो अब क्या है तो